Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं अपनी research in relation to breakout stocks और जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे stocks हैं जहां पे आपको आने वाले टाइम पे 5 से 10% के रिटर्न्स मिलते हुए दिखाई दे सकते हैं। So before starting the video, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video. Recently मैंने यहाँ पे वीडियोस रखी थी related to the best growth stock Virinchi और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे आपको एक नया मल्टी बैगर ब्रेकआउट स्टॉक बताया है। आप ये वीडियोस भी जाके जरूर देखिए। चलिए, रिसेंटली आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक स्टॉक की बात की थी, best 3 stocks to buy, and वहां पे हमारा एक स्टॉक था जिसका नाम था केपीआई ग्रीन एनर्जी, जो हमने रिकमेंड किया था 500, 525 के आसपास, और आज इस पर्टिकुलर स्टॉक ने अपना 52 वीक्स हाई को टच किया है। और जब हमने इस पर्टिकुलर स्टॉक को रिकमेंड किया था वहां से ये अभी तक रफली 46% के रिटर्न्स आपको जनरेट करके दे चुका है। सिमिलरली कुछ क्वेश्चंस थे हमारे व्यूअर्स के in relation to the Virinchi stock and Precision Camshaft stock जो हमने रिसेंटली अपने वीडियो पे डिस्कस किए थे। मैं आपको बता दूं जो विरेंशी का स्टॉक है वो हमने 46 के ऊपर ब्रेकआउट देखा था और आज के दिन भी अगर आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को देखेंगे तो ये 6% अप है। यस, मैं मानता हूं कि ये स्टॉक काफी ज्यादा एक्सटेंड हो चुका है और अगर आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में बने हैं तो अब आपका जो स्टॉप लॉस है वो ट्रेल होके बन जाना चाहिए आज का लो जो होता है 48.95 रुपीस का। मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक काफी अच्छा करता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें काफी पोटेंशियल है जो कि मैंने आपके साथ शेयर की थी अपनी प्रीवियस वीडियो में। सिमिलरली मैं आपको बताता हूं प्रिसीजन कैमशाफ्ट के बारे में। आप देख सकते हैं जो प्रिसीजन कैमशाफ्ट का ये चार्ट है, यहां पे इसने left head and shoulder pattern का ब्रेकआउट दिया है और ये मल्टी ईयर का ब्रेकआउट है। इन 2015 ये पर्टिकुलर स्टॉक, सॉरी इन 2015 अगर आप देखें 2015 में ये पर्टिकुलर स्टॉक ने हाई बनाया था रफली 190 का और अब जाके 2023 में ये पर्टिकुलर स्टॉक ने ब्रेक किया है उस लेवल को और अब सस्टेन करने की ट्राई कर रहा है। मुझे लगता है कि ये stocks आने वाले टाइम पे आपको और भी अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दे सकते हैं। प्लीज आप इन stocks को अपने फोकस में रखिए और अपने स्टॉप लॉसेस को मेंटेन कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लीजिए before investing into the stock market. हमारे एक व्यूअर का क्वेश्चन था कि ये पर्टिकुलर जो स्टॉक है वो काफी ज्यादा ओवरबॉट हो चुका है, ओवर वैल्यूड हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि जो मेरी लर्निंग्स है stock market की, उसके अकॉर्डिंग आपको हमेशा स्टॉक वो पिक करने चाहिए जो अपने मल्टी ईयर के ब्रेकआउट्स को ब्रेक करे। वो ऐसे stocks होते हैं जो आपको आने वाले टाइम पे 10 से 15% का रिटर्न इजीली जनरेट करके दे सकते हैं। अगर आप वैल्यू ढूंढेंगे जो गिर रहे हैं stocks में, देन देयर आर चांसेस कि वो पर्टिकुलर स्टॉक और भी नीचे जाता रहे, क्योंकि उसकी जो ट्रेंड है, जो नेगेटिव ट्रेंड फॉर्म हुई है, वो उसमें मेंटेन रहता है। इसीलिए मैं आप, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो अपना फोकस है वो पॉजिटिव साइड या मोर ऐसे stocks पे लगाए जहां पे आपको एक अप ट्रेंड दिखाई दे रहा हो, राइट। सिमिलरली मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूं। आप देख सकते हैं जो केपीआई ग्रीन है वो हमने एवरेज किया है, 535 का हमारा एवरेज है, करंट मार्केट प्राइस 776 है और ऑलरेडी हम इस पे 45% का प्रॉफिट बना चुके हैं। विरेंशी आप देख सकते हैं T1 की होल्डिंग है और कल के दिन ही ये 46.79 के ऊपर मैंने बाय किया था। आ, आज के दिन थोड़ा सा और एवरेज किया है और आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में 11.24% का रिटर्न हमें मिल चुका है। सिमिलरली विरेंशी की तरह हमने एक ग्रोथ स्टॉक की बात की थी जहां पे हमने डिस्कस किया था जेन टेक्नोलॉजीज को और आप देख सकते हैं जेन टेक्नोलॉजीज का जो एवरेज प्राइस निकल के आता है वो है 337.95 और अभी के टाइम पे इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी हम 21.19% प्रॉफिट में है। जो लास्ट स्टॉक मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं वो है इलेक्ट्रो कास्टिंग का, जहां पे हमने penny stocks के बारे में डिस्कस किया था और आप देखेंगे ये जब मैंने बाय किया था तब पचास रुपए के ऊपर चल रहा था। आपको मैंने बताया था कि मल्टी ईयर ब्रेकआउट इसमें भी देखा गया है और आज के टाइम पे ये भी 16% अप है अपने गिवन लेवल से। तो इसीलिए मेरा मानना है कि आपको ऐसे stocks पे ज्यादा फोकस करना चाहिए जहां पे आपको ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिए दिखाई दे। चलिए अब बात करते हैं उन stocks की जो आज के दिन हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला स्टॉक है एपीएल, सॉरी पहला स्टॉक है अपोलो पाइप्स का, right. There are multiple stocks, मैं आपको बता दूं एपीएल अपोलो अलग है और APOLLO PIPES अलग है। और आप देख सकते हैं ये जो स्टॉक है हमने पहले भी अपने चैनल पे डिस्कस कर रखा है अराउंड द लेवल ऑफ 680 690 रुपीस और आप देखेंगे आज के दिन ये पर्टिकुलर स्टॉक 3.11% अप है, ओके। और मुझे लगता है कि अभी ये ब्रेकआउट की जस्ट शुरुआत है। ये है इसका मंथली चार्ट और आप देख सकते हैं मंथली चार्ट पे काफी अच्छे राउंडिंग बॉटम पैटर्न का इसने ब्रेकआउट दिया है। जो इसका रेजिस्टेंस था वो अब इसके लिए सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो मुझे लगता है ये पर्टिकुलर स्टॉक 680 रुपीस के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए। आने वाले टाइम पे इस पर्टिकुलर स्टॉक में आपको टारगेट दिख सकते हैं 900 तक, नौ, nine hundred to nine hundred fifty rupees तक के भी। और अभी ये जो स्टॉक है वो चल रहा है अनचार्टेड टेरिटरी में। आपको सीधा मैं लेके चलता हूं इसके वन डे के चार्ट पे। तो ये है इसका वन डे का चार्ट, मैं एक बार रीसेट, रीसेट करके दिखा दूं आपको। यहां देखिए इस पर्टिकुलर स्टॉक ने यहां से ब्रेकआउट देना स्टार्ट किया 675 के लेवल से, ये ऊपर गया 750 के आसपास। उसके बाद जो अपना रेजिस्टेंस है, जो अब इसका सपोर्ट बन गया है सात सौ रुपए का, वहां पे ये वापस रीटेस्ट करने आया और अब दोबारा से अप ट्रेंड में जाने की ट्राई कर रहा है। तो मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक आपकी रडार पे होना चाहिए। जैसे ही ये स्टॉक निकलता है 754 के ऊपर, यहां पे आपको एक और अच्छा ब्रेकआउट और एक अच्छे रिटर्न्स जनरेट करने का मौका मिल सकता है। तो आप ये फोकस में फोकस कर लीजिए, जो 754 है उसके ऊपर इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक नया ब्रेकआउट आपको आते हुए दिखाई देगा। जो सेकंड स्टॉक है मेरी रडार पे वो है EXIDE INDUSTRIES। मैं बता दूं EXIDE INDUSTRIES में मैंने पर्सनल अपनी पोजीशन बना रखी है।
और यह है इसका मंथली चार्ट, आप देख सकते हैं मंथली चार्ट में काफी अच्छा इसने अपना टर्न अराउंड किया है, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न को कंप्लीट किया है। और अगर मैं आपको इसको लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव में दिखाऊं तो एक डबल बॉटम आपको यहां पे बनता हुआ दिखाई देगा। मैं आपके साथ वो भी शेयर कर देता हूं। आप देखिए तीन सौ रुपए से ये स्टॉक ने गिरना स्टार्ट किया था, 127 रुपीस पे इसने पहला बॉटम लगाया, फिर ये ऊपर गया था, इसने रेजिस्टेंस फेस किया 220 रुपीस के आसपास, फिर ये नीचे गिरा 130 रुपीस के आसपास, और अब ये फिर से एक ब्रेकआउट की तरफ जाता हुआ हमें दिखाई दिया है। तो आप यूं समझ लीजिए 220 है इसका रेजिस्टेंस जो अब बन चुका है सपोर्ट, और जैसे ही ये इस पर्टिकुलर स्टॉक 220 रुपीस के ऊपर आया, यहां पे एक मैसिव ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिला। तो मुझे लगता है कि ये ट्रेंड कंटिन्यू रह सकता है और आने वाले टाइम पे ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको इमीडिएटली 240 से 250 के टारगेट दिखा सकता है। और अगर आप इसमें बने रहे तो ये चांसेस है कि ये स्टॉक आपको 300 तक के लेवल भी जल्दी आता हुआ दिखाई देगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक जो मुझे डेली चार्ट पे काफी अच्छा लग रहा है और शॉर्ट टर्म के मोमेंटम के लिए काफी अच्छा लग रहा है वो है HDFC BANK। आप देखेंगे ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये है इसकी 200 days moving average on daily chart, और इस पर्टिकुलर स्टॉक ने अपना 200 डेज मूविंग एवरेज को ब्रेक नहीं किया। यहीं से एक रिवर्सल आता हुआ आपको दिखाई दिया है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से HDFC BANK का स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो का पार्ट है। मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को एक्यूमुलेट करता रहता हूं जब भी मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती है, और अभी के टाइम पे मुझे लग रहा है कि यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बनी है जहां पे आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में एंटर करने के बारे में सोच सकते हैं। फॉर द शॉर्ट टर्म मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक 1675 टू 1700 रुपीस के टारगेट आपको इजीली दे सकता है। और आप देखेंगे पिछले कई दिनों से, या यूं समझ लीजिए अब तो महीने हो गए हैं, कि ये पर्टिकुलर स्टॉक एक चैनल के बीच में ट्रेड कर रहा है। इवन आफ्टर द रिजल्ट आप देखेंगे जो ये चैनल है इसका रफली 1675 या यूं मान लीजिए 1680 से लेके ये जो चैनल है 1560 तक का और 1570 80 तक का, ये सौ रुपए का जो चैनल है 1680 टू 1580 का, इसके बीच में ही ज़्यादा तक ज़्यादा टाइम तक हमें ये ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। मुझे लगता है कि अगर ये स्टॉक इस चैनल के बाहर आ जाए, विच मीन्स मैं आपसे बताना चाहता हूं, अगर ये स्टॉक 1734 ये जो लेवल है इसका 52 वीक हाई का, इसे ब्रेक कर देता है आने वाले टाइम पे, तो ये आपको एक और 100 रुपीस का एटलीस्ट अप मूव दिखा सकता है, जो इसके टारगेट को लेके जाएगा अठारह सौ रुपए तक। ये जो टारगेट है ये मुझे आते हुए दिखाई देते हैं HDFC BANK में। डिस्क्लेमर, ये मेरी अपनी पर्सनल रिसर्च है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं और मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर stocks में पोटेंशियल है। Please make sure to take advice from your financial advisor before making any sort of investments in the stock market. तो ये थे वो कुछ स्टॉक जिनके साथ जिनके बारे में मैं डिस्कस करना चाहता हूं। हाउएवर आपके लिए मैं IKIO का स्टॉक भी डिस्कस कर लेता हूं, क्योंकि IKIO में आज थोड़ी बहुत पिछले दो दिन से थोड़ी बहुत गिरावट देखने के लिए मिली है। हमने ये पर्टिकुलर स्टॉक बाय किया था 405 410 के आसपास और आपको हमने बताया था जो पहला टारगेट है इस स्टॉक का 428 रुपीस का, सेकंड 460 का। कल के दिन ये पर्टिकुलर स्टॉक गया था 463 रुपीस के आसपास और वहां से आपको यहाँ पे एक फॉल होते हुए दिखाई दिया। हाउएवर मुझे अभी भी लगता है कि इस पर्टिकुलर स्टॉक में वैल्यू है और आपको अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए at a level of 430 rupees. You मान लीजिए 428 जो आपका पहला टारगेट था उसी को आप अपना डे क्लोजिंग के बेसिस पे सपोर्ट या एसएल मान लीजिए। अगर ये 428 रुपीस के नीचे जाता है तो थोड़ा सा नेगेटिव हो जाएगा, हम इस पर्टिकुलर स्टॉक से कंप्लीटली एग्जिट कर देंगे अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक हमें जाता हुआ दिखाई देगा 390 रुपीस के नीचे। हाउएवर अभी भी ये पर्टिकुलर स्टॉक में अच्छे पोटेंशियल है, मुझे लगता है इस करेक्शन के बाद ये पर्टिकुलर स्टॉक थोड़ा टाइम स्पेंड करे और उसके बाद एक और ब्रेकआउट देने का दम रखता है ये IKIO Lightings IPO. That's it for today. I hope I was able to give you good overview of stock market, some breakout stocks and some key learnings जो मैंने सीखी है। Happy investing.